मैं रिमेश चंत रिटायर सीनियर संगीता ध्यापक मनीपाल हॉस्पियल में से बोल रहा हूँ पट्याला से और मेरे को अल्टा सुन करवाने पर स्टोन आया था जो पत्री का अप्रेशन में ने यहां से करवाया है तो अप्रेशन करने वाले सभी डक्टर एक महिला डक्टर थी और दो डक्टर थे जिन में से शीरी रजिंदर गोयल जी का नाम मुझे याद है बाकि दोनों डक्टर भी बहुत अच्छे थे और ये भी बहुत अच्छे डक्टर हैं और मुझे किसी तरह की कोई इन्होंने परिशानी नहीं आने दी जबकि मैं डरता था पर अपरेशन के दुरान मुझे क्या होगा लेकिन जब अप्रेशन हुआ तो मुझे पता भी ने चलना दिया कि मुझे मेरा अप्रेशन हुआ है कि नहीं हुआ आज भी जब मैं आया स्टीचिंग खुलवाने के लिए तो डॉक्टर इंदर जी मुझे मिले और इतना अच्छे ढंक से खोले के मैं बहुत खुश हूँ और मैं कभी भी दर्द मैसूस या फीलिंग मैसूस नहीं कर रहा कुछ भी मैं बहुत इन सब डॉक्टर्स का स्टाफ नर्स का तो ये सब बच्चों का मैं बड़ा भारी हूँ बहुत रिनी हूँ इन्होंने मुझे बड़ा प्यार दिया बहुत रिगार्ड किया और बड़े अच्छे ढंक से मेरा अप्रेशन किया है मैं बहुत खुश हूँ मैं गॉर्मेंट्स यानि के टीचर रिटैर हूँ मैं तो अब मैं बिल्कु ठीक महसुस कर रहा हूँ बहुत खुशी खुशी अपने घर जाने को अब तयार हूँ तो अब सब का बहुत धन्यावाद करता हूँ इस तरह की देश की ये सेवा करते रहें लोगों के दुख खटब करते रहें एक गजल मैंने अभी अभी रात को ही लिखी थी छो दो लेन सुनाता हूँ आपको रिंदर जी के बारे में मौसम आएंगे जाएंगे डाक्टर जिंदर को भूलना पाएंगे याद उनकी जब आएगी चंद बातें याद दिलाएगी हर वक्त मुझे हर वक्त हमें तड़ पाएगी आँखों से नीद चुराएगी सुबह उटते ही हम गाएंगे मौसम आएंगे जाएंगे डाक्टर जिंदर को भूलना पाएंगे धन्यवाद रमेश अरोडा रिटायर म्यूजिक टीचर